जो साथी इदर भूमने मिला उंचे निवेदन है कि वो यहां आ जाए जो साथी मेरे ट्वाले पीछे खड़े बतला रहे हो आ गया जाए मेरे ट्वाले साथी आ गया जाए खोटु विचिनाक बार के लिए जिना दन्यवाद बानु पर्ताप साहब मंच पर आए सभी पार्टी के अध्यक्ष भाईजा बढ़ जाओ तुम्हें क्रिशन बाली क्या कर दिया है इसके इतने प्रभु दू लोग हैं जो काफी काफी दूर से आए हैं उनका बंदन अधुनननन और नमन करता हूँ मैं दाद देता हूँ भानु पर्ताप जी को सेलोट करता हूँ जिन्होंने बरश्टाचार के खिलाप आब आज उठाई है क्योंकि अभी हमारे राष्ट्य महासचिम अमित्यागी जी भी बोलके गए हैं कि ये गीवियम में जो गरवारी है वो केवल भाजपा की नहीं है इसमें कॉंग्रेस मी मिला हुआ है और जितने भी बड़े बड़े पाती है चाहे सप्पा हो जो भी हो सब का कुछ में कुछ में उगदान है क्योंकि इनों का नेतिक अस्तरगीर चुका है आप देख रहे हैं 1947 में मिला देश हजाद हुआ तम से लेकर के आँ तक जो समुचित विकास होना चाहिए इस देश में वो कहीं विकास ने हुआ विकास होगा भी कैसे जब कोई अपने समय से पहले माबाद को छोड़ देता है जिमेदारी उठाने उठाना नहीं चाहता है बच्चे को छोड़ के चला जाता है तो हमारे देश के सुष्टत पर पहुंच जाता है बताए निकम्मा अदमी जो अपनी महीनत और अपनी रिस्पोंसिलिटी को नहीं भाना चाहता है वो क्या जंता की भलाई कर सकता है आप बताएए जो बेक्टी मेरे हिसाब से जो बेक्टी अपने परिवार के निर्मान सही से करेगा वोई राश्ट को सही से चलाएगा जो बेक्टी माबाब की सेवा नहीं कर सकता जो अपनी पत्नी का ध्यान ने लग सकता जो बेक्ति अपने बच्चे को सही मुकाम नहीं दे सकता मैं तो उस बेक्ति को भाई लीडर नहीं मानता मैं नहीं मानता लीडर ये बनावती बात हैं हमसे नहीं होगा बानुप्रताप जी आपने बहुत अच्छा सुलवात की है और जितनी भी सुलव साथ पाटियां आपको समर्थन में आई है सारे राष्टिय अध्यक्ष जो भी आपके समर्थन में लगे हुए हैं वो समर्थन देंगे सबसे बजी बात है इस देश में जुमलेवालों की कमी नहीं है बहुत अच्छी बात है परिवाद से दूर हो गए कही किसी के सानीधि में जाकरके दसलाइन बोलना सीखने गए चले गए राजीती में बन गए मुकमंत्री बन गए पंधान मंत्री अरे भाई इसे थोड़े बता है मेरे देश में मेरे देश का दुरभाग है कि किसी जमाने में जो पहली कतार में बच्चे पहते थे तो देश का नेता हुआ करते थे आज देश का नेता कौन होता है एक भी आदमी खरा होकर के हाथ उठा करके बताए